नमस्कार जनता के लिए जनता की अवाज जनता समचार में आपका स्वागत है आईए देखते हैं सहर प्रदेश देश की प्रमुख खबरे भुपाल के हमीडिया अस्पताल में ब्लेक फंगस से पीड़ी दो मरीजों की मौत इंजेक्शन की कमी पूरी करने के लिए सेंट्रल स्टोर से बांटी दवाएं ब्लेक फंगस यानि म्यूकर माइकोसीस का संक्रुनट प्रदेश में 29 से बढ़कर 33 जिलो तक पहुँच गया है सोमवार को भुपाल में 8 नए मरीज मिले हैं यहाँ पर संख्या बढ़कर 298 हो गई है हमीदिय अस्पताल में मरीजों की संख्या 125 से बढ़कर 135 हो गई है यहाँ पर भरती दो मरीजों की ब्लेक फंगस की चलते मौत हो गई है बोपाल में मरने वाले मरीजों की संख्या अब तक 14 से बढ़कर 16 हो गई है सोमवार को नेतर रोग विभाग के डॉक्तर्स ने ब्लैक फंगस के कारण एक मरीज की आँख का उपरेशन किया इस दारान उसकी एक आँख निकालनी पड़ी ग्यारा मरीजों की एंडोसकोपी होनी थी लेकिन मरीज फिट नहीं होने के चलते सिर्फ साथ मरीजों की एंडोसकोपी हो पाई गांधी मेडिकल कॉलेज के दीन दॉक्तर जीतेन शुकला ने बताया कि लगतार मरीजों की संख्या बढ़ रही है मरीजों की संख्या को देखते हुए विदिसाव मेडिकल कॉलेज से दो ENT सर्जन को बुलाए गया है अब पांच डॉक्टर्स की टीम यहाँ पर मरीजों का इलाज कर रही है मरीजों के इंजेक्शन और दबाओं की कमी ना हो इसका ध्यान रखा जा रहा है दूसरी तरफ रवीवार सोमवार की दर्मियान राद को इंजेक्शन की आस में मरीजों के परिजन भटकते रहे कुछ परिजन होशंका बाद रोड पर इस्थिद बायो फेस मेडिकल स्टोर पर एमफो टिरिसिन भी इंजेक्शन आने का इंतजार करती रहे लेकिन संचालक ने राद दो बज़े के बाद ये इंजेक्शन बाटे इसके चलते कई जरुरत मंदों को ये इंजेक्शन नहीं मिले जिसके चलते हैं उन्हें सोमबार को भी भटकना पड़ा एक परिजन सुरेंद्र शुकला ने बताया कि राद दो बज़े तक वो इंजेक्शन के लिए रुके रहे लेकिन मेडिकल स्टोर संचालक ने स्टोर ही नहीं खुला बहुत देर तक इंतिजार करने के बाद जब गहर लोट गए तो सुबा पता चला की रात में इंजेक्शन बाटे गए हैं उनका कहना है कि इंजेक्शन कैसे मिलेगा इसके लिए कोई सिस्टम ही नहीं बन पाया है आप देख रहे थे सहर पेडेश देश की प्रमुख खबरे और प्रमुख खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूले आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें